वाफ युज है जिसक्वेज सिपुशंट एज वीडियो केपशिअ अबत कोनेवाले हैं इस रिएक ए प्रढक्छन ईंजिनियरिंग के बारे में इन परदोक्शन से काम कैसे करता है क्या काम होता है तो यह वीडियो कोैंट पड़िवाइगे करते होते हैं चया और सेलरी पैकेज क्या होती एक प्रडॉद्वेशन एक इंज्जिनियर की लाइट तो ङर वीडियो को एंड़ाय देखिए केसटений के लिगो एच्छी लगती है तो लाइब शेयर स्क्राइब कर दीजिएगा चैनल को तो बीना देड़ी करें वीडियो को शुरू करते हैं तो सबसे पहले आता है आज के इस वीडियो में हम क्या के डिसकस करने वादे है तो जो हमारे एजंटे होगा हमारे वीडियो का तो उसमें हम जानेंगे वाट इस प्रोड़क्शन इंजिनियरिंग प्रोड़क्शन इंजिनियरिंग होता क्या है फिर जानेंगे प्रोड़क्शन इंजिनियरिंग एक्जाम्स क्लियर करने पड़ते हैं एक प्रोड़क्शन इंजिन यह तो सबस्बसेबचंब से मुत होता है यृरण आपर 와서 इंजनेरिंग के लिए और लाश्ट मीन जानिगे प्रॉक्षन इंजर इंजनियरिंग के इनेरी कितनी होती है तो Let's Begin तब से पहले आरहा है, what is production engineering, production engineering होता है, basic production engineering, एक manufacturing engineering के नाम से भी जानते है, हमें production engineering को, planning करता है, designing करता है, developing करता है, managing करता है, यह सब ही process करता है, एक अच्छे high quality products को produce करने के लिए, from the industrial engineer to production manager, एक industrial engineer से production manager तक एक production engineering assistant से manufacturing engineer तक production engineer works in a variety of fields and hold different titles production engineer एक इन सभी fields में work करता है और बहुत सारे titles को hold करता है right in India is offered the undergraduate level India में यह जो PROGRAMPM है वो under graduate and post graduate लेवल पर होता है future master degree प्राप्त करने के सब्सक्नाद आप my PhD भी कर सकते है इस इस वीड Stud docte को आपिकलों क्यों बीटेक वी जो आपकी मर्जीयों फिर 1002 फिर तो आप डिप्लोमा भी कर सकते हैं इस फिल्ड में then production engineering exams कौन कौन से exams clear करने पड़ते हैं हमें इस production engineer बनने के लिए राइट जब आप b.tech degree के लिए भरते हैं production engineering के फिल्ड में तो आपको 12th pass होनी चाहिए with physics chemistry mathematics के साथ further अगर आप m.tech और में डिगरी करते हैं तो इसके लिए बैचलर सिख्री कंप्लीट होनी चाहिए आपकी with 50% aggregated marks के साथ minimum criteria है यार यह production engineering के इसके लिए जो हमें exams clear करने पड़ते हैं अलग-अलग stage के लिए अलग exams है जैसे कि CT common interest test यह basically diploma लेवल पर होता है अगर आप दिल्ली की बात करें तो 2020 म पर डिप्लोमा लेवल पर आप ले सकते हैं merit based हो रहा है इस साल entrance exam नहीं हो रहा है तो आपके लिए आसानी पड़ेगी production एक production engineer बनने के लिए दैन आप gate exams भी होती है जै मेंस MHT CET VIT engineering entrance exam राइट जिसे VITEEE के नाम से भी जाना रहता है अब जानते है production engineering courses and specialization के बारे में राइट यह जो पॉर्सी साइड देखिए यह कोर्स इस तीन चार काटिग्री में बाटा गया है जैसे कि डिप्लोमा कोर्स डिप्लोमा इन प्रॉक्शन इंजिरिंग आप और प्रॉक्श डिप्लोमा इन इंडस्रियर और प्रॉक्शन इ इंजिरिंग नाइट वही अगर बैचलर कोर्स की बात करें तो आप बी टेक या बी इप्रॉक्शन इंजिरिंग में कर सकते हैं और बी टेक और बी आप इंडस्टियल एंड प्रॉक्शन इंजिरिंग में भी कर सकते हैं अगर मास्टर कोर्स की बात करें तो एम टेक इन प बात करें तो PhD courses में डॉक्टर आफ फिलोसिपी इन प्रोड़क्शन इंजिरिंग मताब आप प्रोड़क्शन इंजिरिंग की PhD बन जाए सब्सक्राइब घरिए हासिल करना अगर प्रोड़क्शन इंजिरिंग में तो एक लिए अचा रहेगा फिर आप तो आप जानते हैं पोर्ड़ूंड इंजिरिंग बारे में पोर्ड़ूं इंजिरिंग की जोब्स वह्त सा फील्ड में जानते हैं आ आपके पास प्रोर्ड़ूंडीन्ग की Unternehmen तो आपने रिसर्च लेप्रक्टर्णी सेक्टर्स क्मटीकेशन सेक्टर्स क्र好吧 सब्सक्राइब फोट है फोट हैल्ट एन इंफरमेशन टेक्विशी इन सभी जेतर में आप जा सकते हैं ये रही कुछ जॉब्स जैसे की नीचे देखे आप देह सकते हैं रेड ग्लाव में प्रोडक्शन इंजिनियर इंजियनिंग प्लांट प्रोड़क्शन मेंगर पोसेस वहीं अगर कंपनी के बात करें तो काफी सारी कंपनी साती है जैसे कि सत्यम वेंचर्स ते इस्टील अथॉर्टी ओफ इंडिया लेमिटेड काफी बड़ी कंपनी है एंड ऑईल एंड नेच्रियल गैस कॉर्परेशन नैशनल थर्मर पावर कॉर्परेशन मैंद्रा एंड मैं अगर आप एंट्री लेवल पर जाएंगे तो 2.525 लैक्स होंगे पर अन्वल सेलरी एंड अगर मिट करियर के बात करें तो 527 लैक्स तक आपकी जा सकती है अगर आप एक्सपीरियंस बंदे है तो आपकी मैक्स तो मैक्स 7-15 लैक्स तक अराम से हो जाएगी तो यार यह थी कुछ चीजे प्रोडक्शन इंजिनिरिंग के बारे में जो कि आपको वीडियो में पता चल गई है आई होप आपको समझ में आ गया होगा वीडियो अगर आपको फर्दर और भी कोई जान करी चाहिए तो आप नीचे मुझे कमेंट में पूछ लीजेगा मैं जवाब देने कि पूरी कोशिश करूंगा राइट एन आपको नेक्स टॉपिक पर वीडियो चाहिए वह भी बता दीजिएगा कमेंट में तो तब तक के लिए चलते हैं बावाए सी आवा कुछ टे